एलो गेश्टेवेशन वेलकमबग टौ वेडियो तो इसवीड़े में थे स्टार्ट करेंगे संग देपर क्लास को प्रिट करना जो कि एज अ हम यूज करेंगे हमारे ListView को ZAš revise , kita AD zamanants करना हमारे ट्रोख करना टी YOU , जो कि हमारे uhm प्लेयर लिस्ट होता है , जो कि इस प्लेयर लिस्ट होता है जो कि इसको इध्य आइटम हता कर हमार इसको ड्रोख कर McD ever 우리 organize League in villainiy अगर एक आइटम को manually create करना पड़ा, तो काफी ज़ाए time consuming task है, that is the reason कि हम adapter का concept use करते हैं, क्योंकि हम अगर चाहे 1000 या 2000 elements को एक्दम से create कर सकते हैं, by using the concept of adapter, so let's go start with this video, अगर उससे पहले अगर आपको मैं अपने activity main पर दिखाऊं, तो यहां पर हमारे को इस particular theme को delete करना है, जो क को चाहिए का यह हमारे को चाहिए करेंगे तो इस time specify किया था तो मैंने इन particular values को change कर दिया है इसके बाद मैंने यहाँ पर floating action button को थोड़ा सा यहाँ पर specify किया है I know that कि यह wrong position है बट अगर मैं आपको पने physical device में run करके दिखाऊ हूँ तो यह perfectly यहाँ पर visible हो रहा है अगर आप यहाँ पर देखें चो मेरा physical device है इसमें अब layout properly display हो रहा है The reason for that कि यहाँ पर अगर आप देखें तो यह जो मेरा physical device है यह full activity device नहीं है That is the reason कि जो pixels इसके अंदर कम है तो यहाँ पर हमारे जो floating action button वो यहाँ पर visible हो रहा है So that is the reason कि यहाँ पर मैंने floating action button को specify कर रखा है Okay, तो यह हमारी particular application कुछ इस तरीके से display हो रही है So, अब हम इस video के अंदर start करेंगे हमारे song adapter को create करना तो जाते हमारे यहाँ पर Java के photo को expand करते है Double click करते हैं और यहाँ से अपनी package को expand करते हैं और यहाँ पर हम एक और नया package create करते हैं यहाँ पर यहाँ पर हम android package को एक नया create करते हैं तो यहाँ पर हमें package का name देता हूँ like adapters और इसके अंदर हम अपना viewPager adapter भी create करेंगे बाद में जब हमारे को viewPager यूज करना होगा तो इसके अंदर हमें ए class create करूँगा जो कि होगी हमारी song adapter तो मैं यहाँ पर song adapter class का name specify करते हैं and then simply hit करते हैं okay then इसके अंदर हमारे को कुछ variables की जरूवत पड़ेगी तो सबसे बाद हमारे को context की जरूवत पड़ेगी क्योंकि एक external java file है that is the reason कि हम इसको main activity में call करेंगे तो हमारे को context भीजना होगा तो array list then यहाँ पर उमारे को generic collection specify करना है तो यहाँ पर मैं specify करते हूं songs list तो actually मैं songs list type का data store करेंगी then name भी मैं देता हूं songs list तो यहाँ पर simple लेते हैं select list and then इसको memory allocate कर देंगे new and then array list यहाँ पर specify कर देते हैं then score कर देते हैं terminate तो यह हमने दो variables यहाँ पर create कर दी है अब then हमारे को यहाँ पर constructor create करने की जुरू होता है तो right click करेंगे generate पर जाएंगे और यहाँ पर हम simply click करेंगे constructor पर दोनों को select करके ok कर देंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा constructor हो चुका है create then जो हमारा song adapter है यह extend करेगा array adapter को क्योंकि list view के case में array adapter यूज़ करते हैं जो कि simple होता है recycler view में हमें recycler view.adapter यूज़ करेंगे तो मैं यहाँ पर simple लखना हो चाहता हम application को that is the reason कि मैं यहाँ यहाँ पर list view को यूज़ करना तो song list then इसके बाद अब हमारे को यहाँ पर एक और interface को implement करना है ताकि हम अपनी lists को filter कर सके तो यहाँ पर यहाँ पर filter label class को use करूँगा तो यह यहाँ यहाँ पर filter label class तो इसका मैं use करूँगा then आप देख सकते हैं यहाँ पर जो constructor है यह actually मैं error दे रहा है यहाँ पर आप देखे तो एक जो parameter है वो गलत है जो कि यह हमारा particular int resources है तो हमारे का int resources नीच ही है हमारे को resources यहाँ पर 0 select करने 0 भेजना है and then इसके बाद हमारे को comma specify करने और then यहाँ पर हमारे को song list की भी जिरूवत पड़ेगी तो अभी song list variable create नीवा songs list तो यहाँ पर song list में हमारे को भेजना होगा तो इसके अंदर हम एक और parameter specify करना है तो parameter यहाँ पर specify कर दे ला हूँ, array list type का होगा यह तो array list यहाँ से इसकी को copy कर लेते है इस particular को so copy that and यहाँ पर हम इसको paste कर देते है और यहाँ पर यहाँ पर song list है उसके हम simple एक single देते है तो यहाँ पर अपर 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 को इनिशलाइस करने है values so this, यहाँ पर this dot अब हम यूज करेंगे mContext is equal to जो हमारे context variable है okay, तो हमने यहाँ पर mContext है और इसको हम properly यहाँ पर specify कर देते है mContext तक कि same रहे and then copy that और यहाँ पर replace कर दीजिए और यहाँ पर भी replacement and then इसके और यहाँ पर यूज करेंगे फिर से this dot यहाँ पर song list यूज करेंगे is equal to and then फिर से यहाँ पर specify करेंगे song list और इसको कर देते हैं terminate तो यह हमारा proper constructor है जिसे हम use करेंगे इसको हम call करेंगे inside the main activity तो यहाँ पर प्राइवेट आ रहा है तो प्राइवेट हमें हटा देना है तो यह error आ रहा है इसको हम हटा दिया हूँ देसके पाद हमारे को यह एक method override करना जो कि वहाँ getView यहाँ पर view method को override करेंगे तो आप देख सकते हैं यह हमारा getView method override हो चुका है तो अभी यह return कर रहा है super लेकिन हमारे को यह return कराना list item तो list item के लिए उससे बदे यहाँ पर view create करना है तो view तो यहाँ पर यहाँ पर create करता हूँ list item is equal to and then इसको हम visualize कर देंगे एक किसी view के अंदर यहाँ पर convert view को call करूँगा तो यह जो parameter है उसको मैं यहाँ पर use कर रहा हूँ then यहाँ पर हम rider करना है context इसके बदद आपको बाहर आजाना है इस particular from method के dot आपको call करना ہے और इसके पर call कर कर होगे inflate और यहाँ पर आपको path पर परवाइड करना है के आपको quon information layout को inplate करना तो जो layout हमें inplate करना है वह हमारा particular playlist items तो playlist items को हमें inplate करना है जो कि हमारा यह वाला layout है, अगर आपको में लिखा हूँ, तो हम भी पहले से open कर रहा है, तो यह वाला layout हम inflate कर रहे हैं, तो इस वाले layout में हम काम कर रहे हैं, यहाँ पर यहाँ पर हमें बाकी files को close कर देता हूँ, close all, तो actually close all होगे, song adapter को में close नहीं करना, वापस आते हैं और यहाँ पर हमारे को इसको complete करना है code को, तो यहाँ पर हमारे को एक core parameter specify करना है, जो कि होगा parent, जिसके बाद attach to root को में specify करना है false, और इसके बाद हम भी कर देना है, terminate, तो यह हमारा हो चुका है, पूरा line of code complete, and then इसके बाद हमारे को if block से बाहर आजाना है, तो कि हमने layout को inflate क इसको मैंने यहाँ पर नाम दे दे current song is equal to, then यहाँ पर use करते song list dot get, and then यहाँ पर आपको position specify करनी है, तो position variable यह हमारा इस particular method का जो position हमारे को specify हो रखी, यह हमने यहाँ पर specify कर दी है position, then use करेंगे text view, उसके बाद यहाँ पर use करेंगे tv title, जो कि हमारा text view title है is equal to, तो हमारे का यह is equal to का use करना, is equal to, and then यहाँ पर आपको use करना list item, क्योंकि इस particular object के तुरू ही आप internet कर सकते view के, क्योंकि आप एक question ना java file के निरा, आप directly find view by id को call नहीं कर सकते, that is the reason, तो यहाँ पर आपको id call करनी है, id, और जो हमने id दी थी, वो थी tv, तो music name हमने दिया था id, अपने particular tv title का तो tv subtitle is equal to, then list item फिरसे specify करेंगे, find view by id फिरसे call करेंगे, and then इसके बाद हम यहाँ पर use करेंगे r.id. and then finally use करेंगे tv, then यहाँ पर use करेंगे music subtitle, जो की subtitle हमारा fetch करेंगा, और इसको हम अपडेट करेंगे dynamically through list view, अब इसके बाद हमारे को यहाँ पर content भी set करने, तो यहाँ पर सबसे पहले tv title use करूँगा, tv title dot set text, यहाँ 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 पर मैं current song object का use करूँगा dot get title को हम call करेंगे, जो कि हमने data class बनाई है, इसमें से मैंने title को set कर दिया, then tv, मैं यहाँ पर subtitle set कर दूँगा, तो set text, फिरसे मैं call करूँगा, and then current song को call करेंगे, then get subtitle, तो आप देख सकते दोनों की दोनों मैंने यहाँ पर content को set कर दिया है, अब इसके बाद guys क्योखिँ हमारा सारा content हो सःत, तो अब हमारा को यहाँ पर return करना हो और यहाँ पर रिर्मूफ करता हूं, रيहाँ पर मैं type करता हूं list item, तो हमारा को रितर करने है, लिस्त item, यह हमारा हो हो चुकर 1, प तो उसके अंदर हम अपने इस particular song adapter को use करेंगे और वहाँ से हम data pass करेंगे song adapter को और then song adapter एक-एक item हमारा list के अंदर draw कर देगा inside this particular fragment. तो यह सारा काम करेंगे हम अपने next video में so that's it for this video guys अगर आपको वीडियो अच्छी लेगी इसे video को like करें शेर करेंगे दोस्तों के साथ चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेजएगा बेल आकेन भी दबा लेजएगा ताकि सब्सक्राइब को नोडिफिकेशन मिल जाए जैसे ही मैंने इस वीडियो से अप्लोड करता हूँ so thank you for watching guys, see you in the next video